ये एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कल के एक्सपायरी का jackpot ट्रेड किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है। उसके साथ साथ देखेंगे कि bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है as per the price action and as per the option chain analysis. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का स्पॉट का 15 मिनट का चार्ट है। अगर आप देखोगे तो आज के दिन मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो गया और मार्केट ने एक कंप्लीटली रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया हुआ है। तो कल के लिए हमारे इंपॉर्टेंट ट्रिगर कौन से रहेंगे पहले उसको हमें समझना पड़ेगा, क्योंकि ये जो ट्रिगर्स है ये ट्रिगर्स की वजह से कल gap up gap down depend रहेगा। पहला ट्रिगर रहेगा इंडियन मार्केट में जो आईटी कंपनीज है इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस, इनके रिजल्ट आने वाले हैं, इनका एक इम्पैक्ट रहेगा। सेकंड इम्पैक्ट रहेगा एफआईआई के डेटा का, क्योंकि कल के दिन मार्केट ने जो था वो एफआईआई ने स्टॉक में सेलिंग किया हुआ था, लेकिन फिर उसके बाद भी आज मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो गया। और तीसरा ट्रिगर रहेगा यूएस मार्केट में आज रात को जो इन्फ्लेशन का डेटा आने वाला है उसका किस तरीके से डाउ जोन्स के ऊपर इम्पैक्ट होता है, उसके बाद आपने यहाँ पे मार्केट गैप अप या गैप डाउन खुलेगा वो डिसाइड होगा। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो फ्लैट या थोड़ा सा डाउन ओपन होके नीचे की साइड में ये 38,500 के लेवल पर आता है तो ये 38,500 के लेवल से बाउंस बैक देने की हाई प्रोबेबिलिटी है। तो उस केस में हम लोग 38,500 का जो कॉल है वो 38,500 के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट हमारा जो रहेगा वो आज का क्लोजिंग प्राइस हमारा पहला टारगेट रहेगा। अभी इसके पीछे का लॉजिक क्या है? पहला लॉजिक ये है कि मार्केट जो था वो आज के दिन गैप अप के साथ ओपन हुआ था, तो मार्केट ये गैप फिल करने के लिए दोबारा यहाँ पर आ सकता है। और दूसरा ये का रीज़न है कि मार्केट ने यहाँ पे जो रेजिस्टेंस वन और रेजिस्टेंस टू बनाया हुआ था वो ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे एज ए सपोर्ट की तरह काम करने वाला है। ये होगा इसके पीछे का प्राइस एक्शन का रीज़न। अगर कल के दिन मार्केट अपसाइड का मोमेंटम दिखाना देख चालू करता है तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, ये 38,800 का जो लेवल है इसके ऊपर बाय कर सकते हैं। ऊपर की साइड में हमारा टारगेट 39,110 के करीब का रहेगा। अगर ये 39,000 के लेवल को मार्केट अपसाइड की तरफ ब्रेक भी करता है तो फर्स्ट अटेम्प्ट में मार्केट कितना मूव दिखाता है इसके ऊपर हमें डिसीजन लेना पड़ेगा और उस केस में हमें ओपन इंटरेस्ट के डेटा को भी कंसिडर करना पड़ेगा। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने आपके सामने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 13 जनवरी के वीकली एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 38,500 का जो लेवल है यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट मैंने आपके लिए बताया हुआ है दिखा के प्राइस एक्शन में कि ये सपोर्ट की तरह काम करेगा और उसका ओपन इंटरेस्ट का जो लेवल है वो भी यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बता रहा है। तो ये दो रीजन की वजह से ये 38,500 का जो लेवल है वो हमारे लिए एज ए सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। अगर ऊपर की साइड में हम लोग देखोगे तो 39,000 का जो लेवल है वहाँ पे कॉल की साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है जो एज ए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट होने की प्रोबेबिलिटी है।
तो अगर कल के दिन मार्केट इस लेवल को उनतालीस हज़ार के लेवल को अपसाइड की तरफ भी ब्रेक करता है तो ऊपर की साइड में उनतालीस हज़ार सौ का जो लेवल है यहाँ पे हम लोगों को और एक प्राइस एक्शन के हिसाब से रेजिस्टेंस मिलने वाला है। तो कल के दिन मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट होता है और डेढ़ बजे के बाद हम लोगों को ब्रेकआउट मिलता है, तो यहाँ पे हमें डेढ़ बजे के बाद एक jackpot का ट्रेड मिल सकता है, जिसका लॉजिक भी मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा कि मुझे क्या लग रहा है। ये फ्री वाले चैनल में मैं bank nifty, nifty ऑप्शन के इंट्राडे के सिग्नल्स देता हूं और इसी चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहां पे एक लाख चौरासी हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं और यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है। अभी देख लेते हैं कि nifty में प्राइस एक्शन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने nifty का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है पंद्रह मिनट का। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट ने एक डबल टॉप जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म किया हुआ है, लेकिन जब भी मार्केट डबल टॉप जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करता है तो जब तक उसका मिड पॉइंट डाउन साइड की तरफ ब्रेक नहीं होता हम लोग रिवर्सल को नहीं मान सकते। तो कल के दिन मार्केट जो है, मार्केट अगर ये सपोर्ट लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है, मतलब ये अठारह हज़ार एक सौ साठ के लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा, तो मार्केट ये गैप फिल करने के लिए नीचे तक आ सकता है। अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होके ऊपर की साइड में अठारह हज़ार दो सौ सत्ताईस के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग अठारह हज़ार दो सौ का जो कॉल है वो अठारह हज़ार दो सौ के कॉल को बाय कर सकते हैं। ऊपर की साइड में पचास से साठ पॉइंट का टारगेट हमें आराम से मिल सकता है। यहाँ पे एक पॉइंट को आपको समझना पड़ेगा कि एक्सपायरी के एक दिन पहले मार्केट ने एक अच्छा खासा रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया हुआ है। तो ये रेंज बाउंड मोमेंटम में जो भी राइटर लोगों ने कल के दिन और आज के दिन मार्केट में शॉर्ट का पोजीशन बनाया रहेगा वो लोग यहाँ पे ट्रैप होने की प्रोबेबिलिटी है, वो कैसे अभी इसको समझ लेते हैं। यहाँ पे मैंने ऑप्शन चेन में आपके सामने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है वीकली एक्सपायरी वाला तेरह जनवरी के। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट एक क्रूशियल लेवल पर आकर अभी रुका हुआ है। मैंने अपने फ्री वाले Telegram Channel में भी अपडेट कर दिया था कि यहाँ पे ये जो लेवल है अठारह हज़ार दो सौ का एकदम क्रूशियल लेवल है। इसके पीछे का रीज़न एक ही है कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पुट की साइड में आज के दिन हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है 46 लाख शेयर्स का, और उसी के साथ साथ अगर कॉल की साइड में देखोगे तो भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है पंद्रह लाख शेयर्स का। मतलब ये कहीं ना कहीं आज के दिन मार्केट ने जो लोग इंटर हुए हैं इनका कहीं ना कहीं ये लेवल के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा है। तो कल के दिन हमें ये लेवल से दोनों साइड की तरफ मोमेंटम दिखाई दे सकता है। जिस साइड पहले ब्रेकआउट आएगा उस साइड हम लोग ट्रेड ले लेंगे। तो कल के दिन jackpot ट्रेड को कैसे आइडेंटिफाई करना है, उस jackpot ट्रेड के पीछे का लॉजिक मैं अभी आपको बताता हूँ, जिसको आप लोग हीरो या जीरो ट्रेड भी करते हैं। सबसे पहले आपको डेढ़ बजे तक यहाँ पर वेट करना है और डेढ़ बजे के बाद आपको कॉल के साइड में देखना है कि हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कौन से लेवल पर बना हुआ है। मान लो कि अठारह हज़ार दो सौ का जो लेवल है उसके ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, तो डेढ़ बजे के बाद अगर मार्केट उस लेवल को ब्रेक करता है और कुछ टाइम के लिए यहाँ पे सस्टेन होता है तो उस केस में हमें शॉर्ट कवरिंग का एक बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम दिखाई दे सकता है।
इस केस में हम लोग जिस स्ट्राइक प्राइस का out of the money call option का प्रीमियम पंद्रह से लेके बीस रुपये तक रहेगा उसको हम लोग बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र पाँच रुपये का रहेगा और टारगेट जो रहेगा वो target subject to the market momentum रहेगा। उसी की तरह हमें jackpot ट्रेड जो है वो डाउन साइड के तरफ कैसे आइडेंटिफाई करना है इसको भी समझ लेना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, डेढ़ बजे तक वेट करेंगे और डेढ़ बजे के बाद पुट की साइड में देखेंगे कि हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कौन से स्ट्राइक प्राइस के ऊपर बना हुआ है। मान लो कि अठारह हज़ार सौ के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है तो इसका डेढ़ बजे के बाद ब्रेकआउट होने तक वेट करेंगे और ब्रेकआउट के बाद मार्केट यहाँ पे सस्टेन होता है तो यहाँ पे हमें एक लॉन्ग अनवाइंडिंग का बड़ा फॉल दिखाई दे सकता है। इस केस में हम लोग क्या करेंगे, out of the money put option जो रहेंगे उसमें से पंद्रह से लेके बीस रुपये तक जिसका प्रीमियम रहेगा उसको बाय करेंगे। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र पाँच रुपये का रहेगा और टारगेट जो रहेगा वो target subject to the market movement रहेगा। टारगेट कैसे कैलकुलेट करना है इसके ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियो बना के रखे हुए हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। अभी यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जब भी हम लोग ऑप्शन चेन का एनालिसिस करते हैं तो हम लोगों को फोकस करना पड़ता है कि यहाँ पर लोग ऐड हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो कल के दिन जो लेवल मैंने आपको बताए हुए हैं वो लेवल के ऊपर मार्केट में दो प्रोबेबिलिटी बनता है। पहला ये कि है कि मार्केट उस लेवल को ब्रेक कर सकता है और दूसरा प्रोबेबिलिटी ये है कि मार्केट उस लेवल को रिस्पेक्ट कर सकता है। अगर मार्केट उस लेवल को ब्रेक करता है तो हम लोग ब्रेकआउट का ट्रेड ले सकते हैं और अगर मार्केट उस लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो हम लोग रिवर्सर का ट्रेड ले सकते हैं। अभी ये कैसे आइडेंटिफाई करना है कि मार्केट उसको ब्रेक करेगा या रिस्पेक्ट करेगा, यह हम लोगों को यहाँ से पता चलेगा change in the open interest के कॉलम से। यहाँ पर लोग ऐड हो रहे हैं या फिर यहाँ से लोग एग्जिट हो रहे हैं, इसके ऊपर ये डिपेंड रहता है। मान लो कि यहाँ पे कॉल का साइड है, कॉल के साइड में मार्केट यहाँ पर ऊपर जा रहा है, ऊपर जाते समय अगर कॉल की साइड से लोग एग्जिट हो रहे हैं तो मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट दे सकता है और हम लोगों को ब्रेकआउट का ट्रेड यहाँ पर मिल सकता है। सेम तरीके से मान लो कि यहाँ पे कॉल की साइड में जो है वो लो, लोग ऐड होते जा रहे हैं तो मार्केट अगर इस लेवल पर आएगा तो यहाँ से मार्केट रिवर्स होने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। जो लोगों को फ्री वाला ऑप्शन चेन का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, आप वहां पे जाके देख सकते हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, फ्री के सिग्नल्स के लिए अपने Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए और फ्री एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.